Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम twenty six November का Indian Express discuss करेंगे। If you are liking this analysis then please like share and subscribe. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ है, साउथ अफ्रीका में एक नया वेरिएंट मिला है कोविड का, उसका नाम है Covid nineteen variant B point one point one five two nine. इसके केसेस मिले हैं साउथ अफ्रीका में, बोत्सवाना में, हांगकॉन्ग में। ये जो वेरिएंट है इसमें बहुत ज़्यादा म्यूटेशंस हो रहे हैं और इसके अलावा इसकी बहुत ही अनयूजुअल टाइप की कॉन्स्टलेशन है। तो a new variant of the novel coronavirus with a very unusual constellation of mutations, the Union Health Ministry on Thursday directed states. तो यहाँ पर अब स्टेट्स को बोला गया है कि रिगरसली टेस्ट करो कि ये जो वेरिएंट है ये कहीं इंडिया में तो नहीं आ गया है। बाकी यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट ने ये पूछा है कि इंडिया में हम बूस्टर डोजेस क्यों नहीं दे रहे हैं जब यूरोप में दिए जा रहे हैं और भी वेस्टर्न कंट्रीज में दिए जा रहे हैं। तो court asked why shots to boost waning immune response were not being made available in India when other countries such as the US and those in Europe were permitting and encouraging such inoculation. तो हम ऐसा क्यों नहीं कर रहे, हम बूस्टर डोजेस क्यों नहीं दे रहे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। बाकी यहाँ पर जो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसकी फाउंडेशन ले की गई है। यहाँ पर जो कैप्टन अमरिंदर सिंह है उन्होंने अपनी नई पार्टी बनाई है जिसका नाम है पंजाब लोक कांग्रेस और इसके जो प्रेसिडेंट होने वाले हैं वो हैं सुखिंदर सिंह। आगे चलते हैं। यहाँ पर एक टी की बात की गई है और ये टी मिलती है चाइना में जिसका नाम है Liubao tea. Liubao tea is considered one of the best in China and was served in tribute to emperor Jiaqing during the Qing dynasty. अब लियूबाओ टाउन जो है वो फेमस अपनी डार्क टी के लिए फॉर फिफ्टीन हंड्रेड ईयर्स। तो आपको पता होना चाहिए कभी आ जाए कि ये टी किससे यहाँ पर कनेक्टेड है। अब यहाँ पर एन एफ एच एस का डेटा आया है, तो यहाँ पर बेसिकली दिल्ली, दिल्ली के डेटा को यहाँ पर बताया गया है। तो number of women who own a house और land in Delhi either alone or jointly has significantly dipped over the past five years. तो यहाँ पर जो महिलाएँ हाउस और लैंड ओन करती हैं दिल्ली में उनका नंबर यहाँ पर कम हो गया है, डिप हो गया है। ये हमें डेटा पता चला है एन एफ एच एस के फिफ्थ राउंड से। While the percentage of women who had house or land registered in their name in twenty fifteen sixteen was around thirty five percent, तो लगभग दो हज़ार पंद्रह सोलह में पैंतीस परसेंट महिलाएँ थी जिनके नाम पर कोई हाउस या तो ज़मीन थी, लेकिन अब वो नंबर जो है वो बाईस परसेंट पर आ चुका है। इसके अलावा परसेंटेज ऑफ वुमेन जिनके पास अपना बैंक अकाउंट है और वो उसको यूज़ करती हैं वो लगभग आठ परसेंट से बढ़ा है। जो मोबाइल फ़ोन से जिन महिलाओं के पास और वो उसको यूज़ करती हैं वो सात परसेंट से बढ़ा है। तो यहाँ पर मोबाइल फ़ोन का यूसेज और बैंक अकाउंट का यूसेज तो बढ़ा है, लेकिन जो लैंड है वो उनके नाम पर कम हो गया है। The percentage of women who have ever used the internet was around sixty four percent as compared to eighty five percent men. बाकी इसका डेटा पहले था नहीं, इंटरनेट किसने कितना यूज़ किया, इसीलिए इसको कंपेयर नहीं किया जा सकता है। बाकी यहाँ पर जो स्टेरलाइजेशन है तो स्टेरलाइजेशन फीमेल में दिल्ली में स्टेरलाइजेशन कम हुआ है, वैसे तो ओवरऑल यहाँ पर फीमेल स्टेरलाइजेशन बढ़ा है। तो in women the instance of sterilization has gone down slightly from around twenty percent to eighteen percent. इसके अलावा जो मेन में स्टेरलाइजेशन है वो सिर्फ पॉइंट टू परसेंट पे, तो हमें ये समझ आ रहा है सिर्फ फीमेल स्टेरलाइजेशन ही हो रहा है, यहाँ पर मेन का स्टेरलाइजेशन नहीं हो रहा है। Meanwhile obesity among both men and women has risen. यहाँ पर forty one point three percent women है जो कि ओवरवेट है, ओबीज है, और ये फिगर जो है ये thirty eight percent for men है। यहाँ पर एक और बात पता चली, जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर है हेल्थ के लिए वो कम हुआ है। इसके दो रीजंस हो सकते हैं कि लोग हेल्थ इंश्योरेंस ले रहे हैं, और दूसरी बात यहाँ पर जो दिल्ली में प्रोसीजर्स हैं ज़्यादातर वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में फ्री होते हैं। तो the second could be that the Delhi government has made treatment and procedures in government and hospitals completely free.
अब यहाँ पर प्रजा रिपोर्ट से ये पता चला है जो पॉक्सो के केसेस हैं उसमें 99% केसेस ऐसे हैं जिसमें जो ट्रायल्स है वो पेंडिंग है। अब इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। पहला तो ये क्योंकि लास्ट ईयर जो था पेंडेमिक था, तो पेंडेमिक में वर्चुअल कोर्ट्स के चलते यहाँ पर जो केसेस है उनके ट्रायल हो नहीं पाए। दूसरी बात, यहाँ पर जो क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन है वो कम हुआ है। While there has been a dip in crimes against children in Delhi in 2020, जो पेंडेंसी है केसेस की वो बढ़ी है। और एक बात ये भी, जो पुलिस है वो सेंसिटाइज नहीं होती है ऐसे केसेस को डील करने के लिए, उसको समझ नहीं आता विक्टिम को कैसे ट्रीट करना है, या पर अक्यूज को कैसे ट्रीट करना है, एविडेंस को जो एविडेंस को कलेक्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, तो उसकी वजह से भी जो यहाँ पर पेंडेंसी वो और ज़्यादा बढ़ती रहती है। तो we have designated sessions court to deal with POCSO cases, but a majority of these cases are complex, the evidence is very difficult to gather and police are sensitized enough to deal with victims. तो यहाँ पर विक्टिम से डील करना डिफिकल्ट हो जाता है, तो यहाँ पर सेंसिटाइजेशन करने की ज़रूरत है। अब ये जो नेक्स्ट न्यूज़ है, दिल्ली में पोल्यूशन सीवियर कैटेगरी में चला गया था, बेसिकली 500 तक चला गया था। तो उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ को हॉल्ट कर दिया गया, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को हॉल्ट कर दिया गया। तो यहाँ पर अनाउंस किया गया है कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को हॉल्ट होने की वजह से जिन भी वर्कर्स हिट हुए हैं उनको यहाँ पर 5000 रुपये दिए जाएंगे। बाकी यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं। अब centre tell Supreme Court it will revisit rupees eight lakh E W S income norm. तो आपको ये पता होगा इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए यहाँ पर 8 लाख का क्राइटेरिया है। अब एपेक्स कोर्ट ने ये बोला ये जो 8 लाख का क्राइटेरिया ये तो ओबीसी के लिए भी होता है, लेकिन अगर आपने सिर्फ इसीलिए 8 लाख का क्राइटेरिया रखा है ई डब्ल्यू एस में क्योंकि ओबीसी में भी 8 लाख का क्राइटेरिया होता है, तो ये दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग है। जो ओबीसी कम्युनिटी है वो सोशल और एजुकेशनल बैकवर्डनेस से सफ़र करती है, लेकिन यहाँ पर जो ई डब्ल्यू एस है वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, लेकिन वो सोशल और एजुकेशनल बैकवर्ड नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप दोनों को सेम ट्रीट करो, इसका मतलब ये है you are treating unequals as equals. तो on October 21 the apex court had pointed out that rupees 8 lakh was also the limit for the OBC quota and said that people from that community suffered from social and educational backwardness. But under the constitution scheme, EWS are not socially and educationally backward, but they are economically backward. तो दोनों के लिए सेम क्राइटेरिया नहीं हो सकता है। तो उसके बाद यहाँ पर सेंटर ने बोला कि वो रिविजिट करेंगे कि 8 लाख का जो इनकम क्राइटेरिया है यहाँ पर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, तो उसको वो लोग रिविजिट करेंगे। मैंने आपको रिमोट वोटिंग का कॉन्सेप्ट बताया था कि यहाँ पर जो माइग्रेंट्स होते हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में नहीं होते हैं, जिसके कारण वो यहाँ पर वोट नहीं दे पाते हैं। तो पॉलिटिकल कंसेंसस बिल्ड होना बहुत ज़रूरी है रिमोट वोटिंग के लिए। बाकी यहाँ पर एससीओ की मीटिंग में क्या क्या बातें बोलेंगी, तो पहली बात ये जो चाइना के बीआरआई प्रोजेक्ट है हम उसके, उसको लेकर क्रिटिकल है, वो इसीलिए क्योंकि वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से पास होता है और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है वो इंडिया का इंटीरियल हिस्सा है जो कि यहाँ पर पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। दूसरी बात ये, जो भी ये चाइना कनेक्टिविटी के नाम पर कंट्रीज़ को लोन लेता है उससे जो है वो ट्रांसपेरेंट प्रोसेस के थ्रू नहीं होते हैं और यहाँ पर डेट ट्रैप डिप्लोमेसी यहाँ पर चाइना करता है। तो हमने उसके लिए भी बोला है कि any serious connectivity initiative must be transparent and conform to the most basic principle of respect for sovereignty and territorial integrity. आप किसी कंट्री में यहाँ पर कनेक्टिविटी का प्रोजेक्ट कर रहे हो, इसका मतलब ये नहीं कि आप उस कंट्री की सॉवरेनिटी को हिट करोगे, उसकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को हिट करोगे।
Jaishankar also said that repeated attempts to deliberately bring bilateral issues तो यहाँ पर बेसिकली पाकिस्तान को रेफरेंस किया गया है कि पाकिस्तान बार बार कश्मीर का इशू यहाँ पर एससीओ में उठाता है तो ग्रुपिंग को अंडरमाइन करने की कोशिश यहाँ पर पाकिस्तान ना करे। बाकी चाबहार पोर्ट को हम यहाँ पर ऑप्शन ऑपरेशनलाइज करने की कोशिश करेंगे ताकि यहाँ पर जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है, उनको भी यहाँ पर वाइबल एक्सेस मिल सके सी की। चाबहार पोर्ट को हम इंक्लूड करने की कोशिश करेंगे international north south transport corridor. तो India has propose to include the Chabahar port in the framework of the INSTC. तो ये सारी कुछ बातें हैं जो कि हमने की हैं एससीओ काउंसिल में। इंडिया और पाकिस्तान को परमानेंट मेंबर्स बनाया गया था एससीओ का 2017 में। बाकी यहाँ पर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब एडिबल ऑयल्स के प्राइसेस तो बढ़ ही रहे थे, अब यहाँ पर वेजिटेबल के प्राइसेस भी बढ़ने लग गए हैं। तो after edible oils prices of staple vegetables including onions, tomato, brinjal, cauliflower, bitter gourd and cabbage have risen sharply over the last one year. अब अब क्यों बढ़ रहे हैं प्राइसेस? तो पहली बात तो ये जो रेन्स है वो बहुत ज़्यादा रेन हो गई थी सितंबर में, उसकी वजह से क्रॉप लॉस बहुत ज़्यादा हो गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर हम देख रहे हैं जो वेजिटेबल्स हैं उनके भी प्राइसेस यहाँ पर बढ़ रहे हैं। आगे चलते हैं, death penalty commuted to life term. अब यहाँ पर सेक्शन 376 ई की बात की गई है जो कि आईपीसी का है, वो बात करता है death penalty for repeat offenders of rape. We would observe that section <coughs> we would observe that section 376E death penalty for repeat offenders of rape of the IPC is not a substantive offense. अब यहाँ पर किसी को 376E में चार्ज किया जा रहा है, उसका मतलब ये नहीं कि उसको डेथ पेनल्टी मिलेगी ही मिलेगी। ये पनिशमेंट तो है लेकिन ये रिपीट ऑफेंडर्स की बात करता है। Death puts an end to the whole concept of repentance, any sufferings and mental agony. अब यहाँ पर कोर्ट का ये कहना है कि अगर किसी को डेथ मिल जाती है तो उसके बाद पछतावा तो खत्म। अगर एक बार इंसान को डेथ मिल जाती है, फिर अगर एक बार वो एग्जीक्यूट हो जाता है फिर तो सब कुछ खत्म। अगर उसे ज़िंदगी भर मेंटल अग्नि में रखना है तो ज़रूरी है कि उसको यहाँ पर रिगरस पनिशमेंट दिया जाए, ना कि डेथ दिया जाए, ऐसा कोर्ट का कहना है। तो it added we would observe that section 376 E death penalty for repeat offenders of rape of the IPC is not a substantive offence, और ये पनिशमेंट तभी मिलना चाहिए जब रिपीटेड ऑफेंडर्स हो। और अगर हम चाहते हैं जो यहाँ पर अक्यूज्ड है वो सफरिंग्स में रहे, वो मेंटल अग्नि में रहे, तो ज़रूरी है उसको यहाँ पर रिगरस पनिशमेंट देना, ना कि यहाँ पर उसको डेथ देना। तो observing that death puts an end to the concept of repentance, sufferings and mental agony, the Bombay High Court on Thursday commuted to life imprisonment the death penalty given to three men found guilty of gang raping a photo journalist in the Shakti Mills. अब जो ये जो सेक्शन 376 ई है आईपीसी का, इसको ऐड किया गया था 2013 में दिल्ली गैंग रेप केस के बाद। तो it was added through the criminal law amendment act 2013 which was introduced following the 2012 Delhi gang rape case. तो I hope आपको समझ आ गया हो। बाकी हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की स्ट्रेंथ हो सकती है वो होनी चाहिए 15% ऑफ द असेंबली स्ट्रेंथ। अब राजस्थान में यहाँ पर स्टेट के पास लगभग 30 मिनिस्टर्स हैं और इन्होंने बहुत सारे लोगों को यहाँ पर एकोमोडेट कर लिया है एडवाइसर्स की तरह या पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज की तरह। तो ये जो लिमिट है वो क्रॉस हो रही है यहाँ पर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज की तरह यहाँ पर इंडक्ट करके या तो फिर एडवाइसरीज की तरह इंडक्ट करके। अब ऐसा करते क्यों है? फॉर एग्जांपल यहाँ पर इतने सारे लोगों को इंडक्ट करने की ज़रूरत है क्यों? अब यहाँ पर जो भी लोग होते हैं सबको कोई ना कोई पोस्ट चाहिए होती है, तो वो रेबेलियन को कॉल करने के लिए सबको कोई ना कोई पोस्ट दे दी जाए, जिसके कारण यहाँ पर ऐसे लीगल और इलीगल पोस्ट को यहाँ पर क्रिएट किया जाता है। लेकिन यहाँ पर एक रूल है कि 15% ही होना चाहिए असेंबली स्ट्रेंथ का और दिल्ली में 10% ही होना चाहिए, लेकिन इस रूल को यहाँ पर वॉयलेट किया जा रहा है। तो currently the state has 30 ministers including Gehlot. The maximum possible for Rajasthan as per the rule limiting the number to 15% of the assembly strength. Rathore said that by accommodating more MLAs as either advisor or parliamentary secretaries, Gehlot was crossing that limit. तो ये जो लिमिट है क्रॉस हो रही है। बाकी हम आगे चलते हैं। ये आर्टिकल मैं डिस्कस नहीं करूँगी, एक्सीलेंस इन एक्सक्लूजन, ये मैंने आपको केस बता दिया है प्रिंस का जो कि एक्सेप्ट नहीं हो पाया था, उसकी एक्सेप्टेंस फीस यहाँ पर सबमिट नहीं हो पाई थी कुछ टेक्निकल ग्लिच के चलते। फिर यहाँ पर कोर्ट ने आर्टिकल 142 इन्वोक करके यहाँ पर अपनी पावर का यूज़ किया और ये बोला कि उसके लिए एक सीट क्रिएट की जानी चाहिए आईआईटी में। अब इसके लिए हम एडिटोरियल तो बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे हम शैम एंड शेम। तो ये मैंने आपको केस बताया था पेंग शुआई का। तो International Olympic Committee headed by Thomas Bach has informed the world that Chinese tennis star Peng Shuai is safe and well. The Wimbledon and French Open doubles champion had accused a former senior Chinese government official. तो ये जो पेंग शुआई है, इन्होंने चाइनीज गवर्नमेंट ऑफिशियल को यहाँ पर अक्यूज किया था कि उन्होंने फोर्स किया था to have sex with him without consent, तो बेसिकली रेप किया था। तो social media post that made this public, उसके बाद ये जो सोशल मीडिया पोस्ट है उसको यहाँ पर चाइना ने हटा दिया। फिर यहाँ पर जो पेंग शुआई है उनका भी नहीं पता चल रहा था कि चाइना ने शायद उनको डिटेन तो नहीं कर लिया है। तो ऐसे में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कुछ नहीं कर रही है, ये बताया गया इस आर्टिकल में। International Olympic Committee had been turned into a prop, its credibility serving as a hired alibi to be trotted out every time Peng got mentioned. अब यहाँ पर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी वैसे भी कुछ नहीं करती है, बहुत सारे ऐसे केसेस बताए गए हैं। अब वैसे यहाँ पर क्यों नहीं कोई एक्शन ले रही है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, क्योंकि यहाँ पर होने वाले हैं विंटर ओलंपिक्स, और ये विंटर ओलंपिक्स कहाँ होंगे, बीजिंग में होंगे, तो उससे अच्छे खासे ये लोग पैसे कमाते हैं। तो ये लोग जानबूझ के ऐसा क्यों करें कि यहाँ पर जो आने वाले विंटर ओलंपिक्स है वो ठीक से ना हो सके। By diminishing Peng's allegations, by not even acknowledging them and losing an opportunity to explain consent. तो यहाँ पर ज़रूरत है जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है वो इस इंसिडेंट से कुछ सीखे और जो यहाँ पर स्पोर्ट्स एथलीट्स हैं उनको यहाँ पर समझाएँ कि कहीं वो भी ऐसे प्रेडेटर ना बन जाए, ऐसे सेक्स प्रेडेटर के लिए वल्नरेबल ना बन जाए। तो समझाने की बजाय ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग इस पूरे इशू को दबाने की कोशिश कर रही है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। तो by diminishing Peng's allegations, by not even acknowledging them and losing an opportunity to explain consent to young athlete who remain vulnerable to sexual predators due to lower imbalances in the due to power imbalances in the sporting ecosystem. तो स्पोर्टिंग इकोसिस्टम में जो पावर इम्बैलेंसेस है, तो यहाँ पर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को यहाँ पर जो भी यंग स्पोर्ट्स पर्सन है उनको समझाने के बजाय ये जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है पूरे ये जो मैटर है इसको खत्म करना चाह रही है। एट स्टेक फॉर द, अब स्टेक पर क्या है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के लिए, तो वो है जो विंटर गेम्स होने वाले हैं बीजिंग में।
इससे पहले भी बहुत बार ओलंपिक्स को ऐसे ही यूज़ किया गया। फॉर एग्जांपल 1936 में the embarrassing 1936 games में Nazi Germany brazenly used sport for its fascist propaganda. उस समय भी आईओसी ने कुछ नहीं किया था। फिर मैक्सिको में यहाँ पर मसाकर हुआ, उस समय भी यहाँ पर आई कुछ भी नहीं किया इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने। तो बेसिकली इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को सिर्फ इस बात से फ़र्क पड़ता है कि रेवेन्यू कैसे आ रहा है, उसे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि बाकी आगे पीछे क्या हो रहा है। उसे यहाँ पर बस अपने ब्रॉडकास्टिंग राइट चाहिए, यहाँ पर पैसे चाहिए। The massacre ahead of the Mexico 1968 games saw protesters shot dead by government forces days before the opening ceremony. China's में यहाँ पर उइगर्स मुस्लिम है जो उनके साथ उनको डिटेंशन सेंटर्स में रखा जाता है। बाकी यहाँ पर तिब्बत और हांगकांग में जो भी यहाँ पर प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्ट होते हैं उनको यहाँ पर क्रश करने की कोशिश की जाती है। रशिया के एल जी बी टी क्यू में जो रशिया का रिकॉर्ड इतना ज़्यादा खराब है, लेकिन आई ओ सी इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में नहीं रखता है। तो such is the history of I O C's closeness with authoritarian regimes that build them grand ice castles and enormous sporting arena shaped like nest. But like the transparent double glass facades of the Olympic House at Lausanne, built to keep out the din of the nearby motorway, shutting out inconvenient political noise is ingrained in the organization. तो कोई भी पॉलिटिकल नॉइज होती है जो कि यहाँ पर आईओसी को यहाँ पर फिट नहीं करती, तो आईओसी बेसिकली उसको ख़त्म करने की कोशिश करता है, उसको दबाने की कोशिश करता है। ये भी खैर इंपॉर्टेंट तो था नहीं। अब यहाँ पर कॉलिंस की डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर है N F T. N F T आपको पता होगा क्या होता है, नॉन फंजेबल टोकन। तो नॉन फंजेबल टोकन पिछले साल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा था। N F T Collins dictionary के अकॉर्डिंग क्या है, तो it is a unique digital certificate जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग रजिस्टर होता है और ये ओनरशिप को रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ होता है। किसी भी चीज़ की ownership, for example such as an asset, asset कुछ भी हो सकता है, आर्ट वर्क या तो कोई कलेक्टेबल। तो unique digital certificate registered in a blockchain that is use to record ownership of an asset such as an artwork, artwork और अ कलेक्टेबल। ये आर्टिकल हम डिस्कस नहीं करेंगे, are we ready to tell new stories, ये आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे लिटिल मर्सी। ये जो आर्टिकल है ये बेसिकली सेम आर्टिकल हिंदू में भी आया था 20-25 दिन पहले। There are many reasons why the death penalty should have no place in any society. तो सबसे पहले ऑथर ने बोला है कि बहुत सारे रीजंस हैं जिससे हमें ये पता चलता है तो जो कैपिटल पनिशमेंट है वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि पहली बात तो ये फंडामेंटल राइट टू लाइफ को वॉयलेट करता है। दूसरी बात ये कि अगर आपको ये लगता है कि डेथ पेनल्टी देने से यहाँ पर क्राइम कम हो जाएगा तो वैसा भी नहीं होता है, ये भी हमें पता चला है डेटा से। तो the argument that it may deter violent crime is countered by the observation that murder rates declined in 10 out of 11 countries which had abolished capital punishment in recent years. तो यहाँ पर जिन कंट्रीज ने कैपिटल पनिशमेंट खत्म किया तो वहाँ पर जो मर्डर रेट्स है वो कम हुए एज कंपेयर टू जिन कंट्रीज में यहाँ पर कैपिटल पनिशमेंट है। तो ये वाला डेटा से हमें ये बात भी पता चलती है कि ऐसा नहीं है कि यहाँ पर डेथ पेनल्टी देने से जो क्राइम रेट है वो कम हो जाता है। The most egregious aspect of the death penalty, अब कितना भी आपका रॉबस्ट जस्टिस सिस्टम हो, कभी ना कभी तो मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हो ही जाता है। तो अगर आप डेथ पेनल्टी दे दोगे तो आप उसको अगर मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हो गया है तो बेसिकली वो इरिवर्सिबल डैमेज हो जाएगा, आप उस डैमेज को ठीक नहीं कर सकते हो। India has a chequered history with the death penalty. तो पहले हमारे यहाँ पर सेक्सुअल वायलेंस को लेकर डेथ पेनल्टी नहीं थी, लेकिन 2014 के बाद यहाँ पर सेक्सुअल वायलेंस के लेकर भी यहाँ पर डेथ पेनल्टी इंक्लूड कर दी गई है। तो and there has been a legislative expansion of the death penalty in particularly for crimes of sexual violence.
अब यहाँ पर प्रोजेक्ट थर्टी नाइन ए है एनएलयू के दिल्लीज प्रोजेक्ट थर्टी नाइन ए जिसमें यहाँ पर मेंटल हेल्थ देखी गई है उन प्रिजनर्स की जो कि बेसिकली यहाँ पर डेथ पेनल्टी से उनको कन्विक्ट किया जा चुका है। तो calls upon our society to revisit its ambivalent stance on the death penalty. तो यहाँ पर 88 डेथ रो प्रिजनर्स को यहाँ पर स्टडी किया गया और ये देखा गया कि उनका ऐसा वॉयलेंट बिहेवियर क्यों था, उन्होंने ऐसे क्रिमिनल एक्ट्स क्यों किए, और अगर अब उनको वो डेथ रो में आ चुके हैं तो उसकी वजह से उन, उनके मेंटल हेल्थ पर क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले ये पता चला, ये जो लोग हैं, ये जो वायलेंट क्राइम करते हैं, बेसिकली उनके जो चाइल्डहुड एक्सपीरियंस होते हैं वो बहुत अच्छे नहीं होते हैं। तो adverse childhood experience are the most important determinants of poor educational attainment. तो एडवर्स चाइल्डहुड एक्सपीरियंस होता है, उनका एजुकेशनल अटेनमेंट अच्छा नहीं होता, जिसकी वजह से वॉयलेंट बिहेवियर और उनको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स होने लगती है, जिसके कारण हमने देखा है कि वो वॉयलेंट क्राइम्स करते हैं। फिर यहाँ पर नर्चरिंग इन्वायरमेंट अच्छा नहीं होता, जिसकी वजह से टॉक्सिक स्ट्रेस रहता है। इसके अलावा इमोशनल अब्यूज़ और नेग्लेक्ट के चलते उनका जो हेल्दी ब्रेन आर्किटेक्चर है वो इतनी अच्छे से डेवलप नहीं हो पाता है। Deathworthy report provides empirical evidence that a high proportion of death row prisoners have been exposed to adverse childhood experience. तो यहाँ पर जिनको भी यहाँ पर कैपिटल पनिशमेंट मिला है, उन्होंने बचपन बचपन में चाइल्डहुड एक्सपीरियंस को यहाँ पर एडवर्स चाइल्डहुड एक्सपीरियंस को लेकर वो एक्सपोज रहे थे, जिसके कारण उनका जो बिहेवियर वो इतना ज़्यादा वॉयलेंट हो गया था। More than half the prisoners had experience verbal and physical abuse as children. इसमें से ज़्यादातर लोग जब वो चिल्ड्रन रहे होंगे तो उन्होंने वर्बल और फिजिकल अब्यूज़ को यहाँ पर एक्सपीरियंस किया है। And vast majority had experience parental neglect, और यहाँ पर काफ़ी बच्चे ऐसे होंगे जिनके पेरेंट्स उनको नेग्लेक्ट किया करते थे। The second observation is <coughs> perhaps less surprising. Two thirds of the prisoners were diagnosed with a current episode of mental illness. तो यहाँ पर जो भी डेथ रो प्रिजनर्स हैं उसमें से लगभग टू थर्ड ऐसे हैं जिनको यहाँ पर मेंटल इलनेस है, जैसे कि depression. About half were assessed to be at risk of suicide. इसमें से हाफ तो ऐसे हैं जो कि यहाँ पर सुसाइड का अटेम्प्ट करने की भी कोशिश कर सकते हैं। Undoubtedly this suffering is the direct consequence of living with the fear of an imminent. अब उनको डिप्रेशन क्यों हो रहा है, वो इस वजह से हो रहा है क्योंकि उनको पता है कि थोड़े दिन के बाद उनको यहाँ पर एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा। More shockingly, a significant number of prisoners had evidence of cognitive impairment. यहाँ पर बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे भी हैं जिनको यहाँ पर एविडेंस है कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट का, often due to head injuries. तो हमें ये पता चल रहा है ये जो डेथ रो प्रिजनर्स हैं ये इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी से भी सफ़र कर रहे हैं। तो यहाँ पर कोर्ट ने जब जजमेंट दिया होगा तो कोर्ट को इस फैक्टर को ध्यान में रखना चाहिए था कि जो प्रिजनर्स हैं इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी से भी सफ़र कर रहे हैं। From a narrow legal sense, the report indicates the need for courts to ensure a more searching inquiry into the lives of death row prisoners. अब यहाँ पर even if trauma, cognitive impairment and adverse childhood experiences have not found their rightful place in our legal lexicon, they do hold relevance in determining whether a person is so blameworthy as to sentence to death. अब हमें ये सोचने की जरूरत है जो पेशेंट है वो क्या इतना ब्लेमवर्दी कि उसको यहाँ पर डेथ दे देना चाहिए। अगर वो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी से सफर कर रहा है तो बेसिकली ऐसे में उसको यहाँ पर डेथ का जजमेंट नहीं देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने भी 2014 में बोला था कि अगर मेंटल इलनेस ग्राउंड है तो यहाँ पर जो डेथ पेनल्टी है उसे यहाँ पर रिग्रेस पनिशमेंट में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो indeed the death penalty is counter to the judgment of the Supreme Court which in 2014 declare mental illness grounds for commutation of a death of sentence. तो यहाँ पर बस यही बात है। तो प्रोजेक्ट थर्टी नाइन ए कहीं आपको कोट करना हो, नेल्सन मंडेला रूल्स, ये सारी चीज़ आप पढ़ लेना, ये इसी सबसे रिलेटेड है मेंटल हेल्थ प्रिजनर से लेकर। अब a victory for the constitution.
तो आज है कॉन्स्टिट्यूशन डे। तो Narendra Modi regime started observing constitution day every year on November 26 from 2015। बाकी यहाँ पर फार्मर्स के बारे में बताया गया है। गांधी जी ने क्या बोला था? गांधी जी ने अपने यंग इंडिया में ये बोला था, real Swaraj will come not by the acquisition of authority by a few but by the acquisition of the capacity by all to resist authority when it is abused. तो बेसिकली यहाँ पर लोगों को एम्पावर करने की बात की गई थी कि यहाँ पर लोग एम्पावर होंगे तभी यहाँ पर अगर अथॉरिटी को अब्यूज़ करने की कोशिश की जाएगी तो लोग उसके अगेंस्ट आवाज़ उठा सकते हैं। इन अदर वर्ड स्वराज तभी ऑब्टेन होगा जब यहाँ पर मासेस को एजुकेट किया जाएगा और उनको बताया जाएगा कि that you have to regulate and control the authority. आगे चलते हैं हम। Jump in women using bank account phones, तो ये तो हमने डेटा पढ़ लिया है, फिर से हम एक बार देख लेते हैं। तो एन एफ एच एस फाइव से जो फोर्टीन स्टेट सर्वे किए गए हैं, तो फिफ्थ राउंड में हमें ये पता चला है जो विमेन जिनके पास खुद का बैंक अकाउंट और वो उसको ऑपरेट करती हैं वो लगभग बड़ा है। तो all India figure show close to eighty percent women now have a bank account. इससे पहले सिर्फ फिफ्टी थ्री परसेंट के पास हुआ करता था दो हज़ार पंद्रह सोलह में, अब एटी परसेंट के पास है। यहाँ पर जो लैंड ओनरशिप है पंजाब और उत्तर प्रदेश में वो कम हुआ करती थी, लेकिन अब वो बढ़ी है। For example in Punjab among the women surveyed 63.5% owned a house और अ लैंड, और अगर हम 2015-16 में कंपेयर करें तो सिर्फ 32% था, अब वो 63% पर पहुंच चुका है। उत्तर प्रदेश में भी the share of women owning land और house went up from 34.2% to 51.9%। तो यहाँ पर पंजाब और उत्तर प्रदेश में जो लैंड होल्डिंग है वुमेन की वो बढ़ी है, एमपी और राजस्थान में नहीं बढ़ी है। बैंकर्स एंड रिसर्चर्स ने बोला है जो बैंक अकाउंट जो है विमेन के पास ज़्यादा बैंक अकाउंट आ गए और वो उसको ऑपरेट कर रही हैं, वो इस वजह से क्योंकि पीएम जनधन योजना में यहाँ पर जो बैंक अकाउंट्स खोले गए थे। 47% births in private facilities through C section. अब यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ का ये कहना है जो सिजेरियन डिलीवरीज होती हैं वो लगभग 10-15% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन इंडिया में इतनी ज़्यादा परसेंटेज में यहाँ पर सिजेरियन सेक्शन हो रहे हैं। Nearly 47.4% deliveries at private health institutions in the country were through the cesarean section, according to the data from the fifth round of NFHS, up from forty-nine, 40.9%. तो दो हज़ार पंद्रह सोलह में 40.9% सी सेक्शन होते थे, अब 47.4% हो रहे हैं। The rise in C section births is not just limited to private healthcare facilities, बल्कि पब्लिक हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में भी यहाँ पर जो सी सेक्शन है वो बढ़ रहा है, लगभग 3% बढ़ा है, लेकिन प्राइवेट में तो कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया, प्राइवेट में 47.4% पहुँच चुका है। बस दिल्ली और यहाँ पर मिजोरम, नागालैंड में यहाँ पर सी सेक्शन में थोड़ा डिप हुआ, बाकी तो यहाँ पर ज़्यादातर स्टेट्स में सी सेक्शन में यहाँ पर बढ़ता ही देखने को मिला। हरियाणा, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात। आगे हम चलते हैं। Vaishnav must define responsibility for online content. अब इन, जैसे कुछ भी आप इंटरनेट पे पढ़ते हो तो आपको लगता है जो लिखा है सही लिखा होगा, तो एक इम्प्लिसिट ट्रस्ट है इंटरनेट को लेकर। तो यहाँ पर India must clearly define the responsibility for the content being put out on social media. तो सोशल मीडिया पे जो भी कंटेंट है, बेसिकली यहाँ पर जो कंटेंट होल्डर है वो रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए, अकाउंटेबल होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो भी लोग इंटरनेट पर पढ़ते हैं उनको इम्प्लिसिट ट्रस्ट होता है कि उन्होंने जो भी इंटरनेट पर पढ़ा वो सही पढ़ा। तो there is implicit in the written word, if we read something we start believing it, who is going to take responsibility for that content. तो कौन उस कंटेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा, तो यहाँ पर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो हो उस कंटेंट के लिए, तो उसकी अकाउंटेबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है। बाकी यहाँ पर ई कॉमर्स को लेकर बताया गया कि ई कॉमर्स तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसकी वजह से जो ट्रेडिशनल बिजनेसेस हैं वो डिसरप्ट हो गए हैं। तो the way e commerce has disrupted the entire business what the way so many other industries are getting disrupted. तो ई कॉमर्स के प्रॉज भी हैं, कॉन्स भी हैं। तो यहाँ पर जो ट्रेडिशनल बिजनेसेस है वो डिसरप्ट होते हो रहे हैं, तो उनके लिए हमें कोई सोल्यूशन निकालने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर जो क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी को यहाँ पर बैन करने की बात की गई थी, तो क्रिप्टो करेंसी को यहाँ पर सरकार बैन बहुत पहले करने वाली थी, लेकिन उसके बाद वो बिल पास नहीं हो पाया। फिर यहाँ पर आरबीआई ने एक सर्कुलर जारी करके यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग को प्रोहिबिट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में जो वो बैन था वो हटा दिया। उसके बाद यहाँ पर जो क्रिप्टो करेंसी है वो बहुत ज़्यादा मशहूर होने लग गए इंडिया में। उसके बाद अब वापस यहाँ पर सेंटर जो है एक बिल लेकर आ रही है, तो इस विंटर सेशन में उस बिल को टेबल किया जाएगा। तो in less than two years there has been a discernible shift in the centre's stance on crypto currency to potentially define these virtual currencies. तो अब इस वर्चुअल करेंसी को डिफाइन करने की बात की जा रही है कि उसको कैसे डिफाइन करना है, इसको कमोडिटी बनाना है, इसको एसेट बनाना है। 2020 में सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग दी थी and that reverse the Reserve Bank of India's move to cut the money supply to crypto exchanges. तो यहाँ पर जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये बोला था कि जो भी एंटिटीज यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा रेगुलेट होती है वो यहाँ पर क्रिप्टो एक्सचेंजेस में डील नहीं करेगी। The crypto currency and regulation of official digital currency bill 2021 ये आने वाला है। इससे पहले 2019 में भी एक बिल इंट्रोड्यूस हुआ था, लेकिन वो जो बिल है वो पास नहीं हो पाया था। While the older bill sought to impose a complete ban on all crypto related activities, जो नया बैन है वो रेगुलेट करने की कोशिश करेगा, होप सो। अभी जब टेबल हो जाएगा तब हमें ये बात पता चल जाएगी। फिर ये जो आरबीआई ने सर्कुलर जारी किया था उसके अगेंस्ट यहाँ पर जो Internet and Mobile Association of India उसने इस सर्कुलर को यहाँ पर चैलेंज किया था। फिर सुप्रीम कोर्ट ने 2020 में यहाँ पर जजमेंट दिया था और एपेक्स कोर्ट ने बैन को ओवरटर्न कर दिया था। आरबीआई सर्कुलर को यहाँ पर चैलेंज किया गया था on the grounds of proportionality. It pointed out that the 2019 bill had not become law. ये जो 2019 का बिल है जो कि यहाँ पर बैन करता है वो लॉ नहीं बना है। इसके बाद यहाँ पर जो वर्चुअल करेंसीज है उसको यहाँ पर आरबीआई जो है वो ऐसे बैन नहीं कर सकती है। तो उसके बाद उस सर्कुलर को यहाँ पर सेट असाइड कर दिया गया था। फिर क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज और जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स है इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, तो अब इसको रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिसके लिए यहाँ पर विंटर सेशन में एक बिल आएगा। अब ये हम I N S वेला पढ़ लेते हैं। फोर्थ सबमरीन प्रोजेक्ट 75 में, ये फोर्थ सबमरीन है प्रोजेक्ट 75 की I N S वेला। अब ये कौन से प्रोजेक्ट के अंदर बनी है, तो ये प्रोजेक्ट 75 के अंदर बनी है। तो project 75 has evolved into a 30 year plan for building submarines. 2005 में इंडिया और फ्रांस ने साइन किया था 3.75 बिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें 6 स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स बनाई जानी थी। कहाँ पर? Mazagon Docks Limited and D C N S of France. तो इनके बीच में यहाँ पर एग्जीक्यूटिव कंपनीज ने मिलकर यहाँ पर छः सबमरी, छः स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन बनाई है। तो पहली कौन सी थी इन छः सबमरीन्स में? पहली थी I N S Kalvari जो कि कमीशन हुई थी 2017 में। फिर उसके बाद थी I N S Khanderi, I N S Karanj.
आफ्टर वेला, इसके बाद फिर वेला आ गई, तो यहाँ पर हो गई चार सबमरीन्स, फिर वगीर और वक्शीर और आनी है तो छः हो गई हैं। तो I N S Kalvari, I N S Khanderi, I N S Karanj, I N S Vela, I N S Vagir and the last one is I N S Vagsheer. तो अभी ये दोनों भी कंस्ट्रक्शन में, वगीर और वागशीर। बाकी यहाँ पर जो आई एन एस वेला उसको इंडक्ट कर दिया गया है, तो Vela will be commission into Navy's Western Command and will be based in Mumbai. बाकी यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। आगे हम चलते हैं, ब्लैक फ्राइडे हम नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर जो इंडिया है, इंडिया ने अपने स्ट्रैटेजिक रिजर्व्स में से 5 मिलियन बैरल्स ऑयल निकाल दिया है। तो ये आपको पता है, ये सबने कोऑर्डिनेटेड मूव किया था ओपेक प्लस के अगेंस्ट, क्योंकि जो ओपेक प्लस है वो यहाँ पर ऑयल की प्रोडक्शन नहीं बढ़ा रहा था, क्योंकि वो चाह रहा है जो ऑयल के दाम है वो बढ़े रहे। लगभग 80-90 डॉलर जो है उतने पे ही ऑयल का प्राइस रहा, ब्रेंट क्रूड इतना ही महंगा रहा, जिसके कारण यहाँ पर ये लोग प्रोडक्शन नहीं बढ़ा रहे थे। तो बाकी सारे कंट्रीज़ ने जो भी अपने स्ट्रैटेजिक ऑयल रिजर्व्स रखे थे उसमें से कुछ पार्ट रिलीज़ कर दिया है मार्केट में सप्लाई बढ़ाने के लिए, ताकि सप्लाई और डिमांड में अगर थोड़ा मैच आएगा तो यहाँ पर जो ऑयल के प्राइसेस हैं वो अपने आप ही कम हो जाएंगे। ठीक है, अब इंडिया ने स्ट्रैटेजिक ऑयल रिजर्व्स बना कहाँ का रखे हैं, तो India strategic reserves are the effort of a broader plan to build an emergency stockpile. तो यहाँ पर सारे कंट्रीज अपने लिए कुछ स्टॉक पाइल बना के रखते हैं, यहाँ पर यूएसए ने बना के रखा है, बाकी यहाँ पर जो भी कंट्रीज है वेस्टर्न कंट्रीज सबने ही कुछ ना कुछ स्टॉक पाइल रख रखा है, ताकि कभी ऑयल क्राइसिस आ जाए तो उनके पास यहाँ पर कुछ इमरजेंसी क्रूड ऑयल रहे। हमने यहाँ पर तीन जगह केप्स बना रखे हैं, विशाखापत्तनम में, मैंगलोर में और पादूर इन कर्नाटका। तो विशाखापत्तनम, मैंगलोर, पादूर इन कर्नाटका, यहाँ पर हम 5.33 एम एम टी यहाँ पर स्टोर कर सकते हैं। बाकी हम दो जगह और कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो ताकि ये जो हम 5.33 एम एम टी स्टोर कर सकते हैं वो 6.5 तक पहुँच जाए, उसके लिए हम दो जगह, तीन जगह बेसिकली और कर रहे हैं, चांदीकोल में, ओडिशा में, चांदीकोल इन ओडिशा एंड पादूर। दो जगह कर रहे हैं, चांदीकोल और पादूर में, ताकि जो हमारा ये लिमिटेशन है वो 6.55 एम एम टी हम स्टोर कर सकें। अभी हम लगभग 9 दिन का इमरजेंसी क्रूड ऑयल रिजर्व करते हैं, तो ये बेसिकली 11-12 दिन का पहुंच जाएगा अगर हम और भी ज़्यादा यहाँ पर रिजर्व कर सकते हैं। हम अपना 13% ऑफ द रिजर्व्स को यहाँ पर रिलीज़ कर रहे हैं, जो यूएसए, यूएसए अपना 8% ऑफ द रिजर्व को रिलीज़ कर रहा है, क्योंकि यूएसए के पास seven, seven twenty seven million barrels है, तो बेसिकली उसमें यूएसए के पास बहुत सारा है, तो इसमें जो वो रिलीज़ कर रहा है तो उसका इसीलिए हमें कम परसेंटेज दिख रहा है। हमारे पास जो रिजर्व है वही कम है, इसीलिए हमें ऐसे ज़्यादा परसेंटेज दिख रहा है। तो बस आपको लोकेशन पता होनी चाहिए, 5 लोकेशन है, विशाखापत्तनम, मैंगलोर, पादूर और दो जगह और बन रहा है, चांदीखोल और पादूर। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का ये कहना है जो सारी कंट्रीज है लगभग 90 दिनों के इंपोर्ट का वर्थ तो क्रूड ऑयल यहाँ पर अपने पास स्टोर करके रखें ही रखें। तो चाइना के पास 90 दिनों का है, पर इंडिया के पास अभी 90 दिनों का नहीं है। इंडिया के पास लगभग 9 दिनों का है, 9.5 दिनों का है, जिसमें से एक दिन का तो हम निकाल चुके हैं, तो सिर्फ अभी हमारे पास 8.5 दिनों का बचा है। आई होप आपको आज का न्यूज़ पर समझ आया। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.